पहले हम शाहनवाज के पास आते थे बड़ी खुशी से, बड़े मतलब कोई ख्वाब व ख्यालात से आते थे जब ये हमें बुलाता था। और हमने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा दिन आएगा हम शाहनवाज की कब्र पे जाएंगे उसको मिलने के लिए। कभी हमने ये नहीं सोचा था कि भाई हमें इतनी जल्दी छोड़ के चला जाएगा और हम सिर्फ उसकी कब्र पे होने जाएंगे। गलती में तो इसका कोई बनते ही नहीं है कि गलती होगी, एक बंदे की जान चली गई है, तूने उसको बंदे को कत्ल कर दिया है, अब तो बोल रहा है सेल्फ डिफेंस में मैंने कत्ल किया है खुद को बचाने के लिए। का मेन पॉइंट ये था शाहनवाज को बदनाम करें, क्योंकि बदनाम करने के लिए उन्होंने बहुत ही घटिया हरकतें की, शाहनवाज पर कई दफ़ा अटैक किए। शाहपर को सपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा सपोर्टर इसका भाई था, जो इसको सपोर्ट करता था हर लड़ाई झगड़े में। हम तो फुल मुतमईन उस दिन हो गए जब शापर को जाके फांसी के फंदे पे चढ़ाएंगे, इंसाफ मिला है। वैसे उसको दस साल जेल करा दें, बीस साल करा दें, फिर वो बाहर आ जाए, हम कभी इस बात पे राज़ी नहीं होंगे।
अस्सलाम वालेकुम, aap tv से मैं हूं faisal khan suri। ShahNawaz कत्ल केस को जो लोग फॉलो कर रहे हैं, इस वीडियो को लाजमन मुकम्मल देखिएगा, बहुत बड़ा इंटरव्यू आपको सुनने को मिलेगा। इस वक्त मैं शाहनवाज की आखिरी आराम गाह पे मौजूद हूं और मेरे साथ मौजूद हैं शाहनवाज के बेस्ट फ्रेंड जानी चैम्प, जो कि बहुत ही क्लोज थे, हर बात शेयर किया करते थे, हर मशवरा किया करते थे। इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे उस इंटरव्यू के हवाले से जो शापर ने मीडिया को दिया था और बताया था कि मैंने सेल्फ डिफेंस में कत्ल किया शाहनवाज को। कितनी सदाकत है, क्या सच में बहुत अच्छा इंसान है शापर? इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं। जानी चैम्प, रहीम यार khan से आप आज आखिरी आराम गाह पे आए हैं शाहनवाज की, क्या कहना चाहेंगे?
जी, शाहनवाज की आखिरी आराम गाह पे आया तो गए हैं, लेकिन हमारे लिए ऐसे समझो कि बहुत ही बहुत ही बड़ा सदमा है, सदमा है ये, क्योंकि पहले हम शाहनवाज के पास आते थे बड़ी खुशी से, बड़े मतलब कोई ख्वाब व ख्यालात से आते थे जब ये हमें बुलाता था। और हमने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा दिन आएगा हम शाहनवाज की कब्र पे जाएंगे उसको मिलने के लिए या उसको उसको देखने के लिए, उससे होने के लिए, क्योंकि हर टाइम हमारे दिल में, हमारे ख्वाब में, हमारे ख्यालात में हर जगह शाहनवाज ही आता है। बहुत ही छोटा था हमसे, तो कभी हमने ये नहीं सोचा था कि भाई हमें इतनी जल्दी छोड़ के चला जाएगा और हम सिर्फ उसकी कब्र पे होने जाएंगे। और
जानी चैम्प, बहुत से सवालात हैं लोगों के जहनों में, चूँकि जब मैंने शापर का इंटरव्यू किया था तो उसने पहला जवाब ये दिया था कि मुझसे गलती हो गई और मैंने सेल्फ डिफेंस में उसको कत्ल किया। इसके बारे में क्या कहेंगे?
जी, ये बात गलती की बोल रहा है, गलती में तो इसका कोई बनते ही नहीं है कि गलती होगी, एक बंदे की जान चली गई है और वो बोल रहा है गलती हो गई है। ये तो सबसे हमें समझो कि एवं ही बोल रहा है। और उसके अलावा बोल रहा है सेल्फ डिफेंस की, तो सेल्फ डिफेंस वाली हमें फिल्म ही चला रहे हैं, क्योंकि सेल्फ डिफेंस वो होता है कि बंदा चलो आया लड़ने के लिए, अपनी केयर की, उसको मार दी, जैसे होता है हल्की फुल्की खराश वगैरह, चोटें वगैरह मार दी, वो समझ आती है कि भाई सेल्फ डिफेंस के लिए मैंने उसकी बाजू तोड़ दिया, ये हो गया। तूने उसको बंदे को कत्ल कर दिया है, अब तो बोल रहा है सेल्फ डिफेंस में मैंने कत्ल किया है खुद को बचाने के लिए। ये तो हमें समझो कि बहुत ही गलत बोल रहा है और गलत ही बात है इसकी।
यानी कि बहुत अरसे से आपके साथ ताल्लुकात थे शाहनवाज के, कैसा लड़का था? चोरियां किया करता था, डकैतियां किया करता था, लोगों को मारा करता था?
ये जी, ये तो बस चोर और डकैतों वाली बात पे इन लोगों ने मैं ऐसे ऐसे ही प्रेशर डाल रखा है कि चोर था, डकैत था। इसको कत्ल करके भी इन्होंने इस बात का फ़ायदा उठाया कि चोर डकैत था। ये सबसे बड़ी गलत फहमी है, लोगों का हमें गुमान है। ठीक है, उसकी वीडियो बनी हुई है, इंटरव्यू हुआ हुआ है, लेकिन लोग ये नहीं सोचते कि भाई कुछ ऐसी बातें होती हैं जो बंदे की आंखों की देखी हुई बात भी गलत होती है। शाहनवाज के साथ भी यही सीन हुआ था। ये भी शापर गैंग का बहुत बड़ा प्लानिंग थी इसको बदनाम करने के लिए। उनका मेन पॉइंट ये था शाहनवाज को बदनाम करें, क्योंकि बदनाम करने के लिए उन्होंने बहुत ही घटिया हरकतें की। शाहनवाज पर कई दफ़ा अटैक किए, तो तशद्दुद किया कई दफ़ा।
कितनी बार अटैक किए गए शाहनवाज पे और कितनी बार वीडियोस वायरल हुई थी शाहनवाज पर हमले की?
जी, शाहनवाज पर तो इन्होंने बहुत कई दफ़ा ही अटैक किए, लेकिन तकरीबन कोई पाँच से छः दफ़ा वीडियो वायरल हुई हैं जहाँ पे इन लोगों ने शाहनवाज पर तशद्दुद किया है। इसने शापर ने स्ट्रेट फायरिंग की है शाहनवाज के ऊपर। ये साफ दिखाई दे रहा है हर बंदे को, शापर के हाथ में पिस्टल नज़र आ रहा है। तो दो तीन दफ़ा इसने मतलब कि स्ट्रेट फायरिंग की है। वहाँ पर यह है कि कुदरत के निज़ाम से अल्लाह ने उसको बचा लिया है, जिसकी वजह से शाहनवाज वहाँ से निकल जाता था और शापर का प्लान कैंसिल हो जाता था।
जानी चैंप, आपसे मशवरा तो करता था शाहनवाज, क्या उसके दिमाग में ये चल रहा था कि उसने शापर को मारना है?
ये बात है कि लड़ाई इनकी चल रही थी शाहनवाज के साथ मेरी इस बारे में बात होती थी कि जानी भाई ये चल रहा है, लड़ाई हो रही है, तो उसकी मेन ये होती थी कि भाई मैं इस चीज़ से साइड पे रहूँ, क्योंकि उसका यही सोच होती थी कि भाई इस चीज़ से साइड पे रहूँ, कोई फ़ायदा नहीं है। तो वो उसे इस बात पे दुख भी होता था कि यार देखो मैंने नाम बनाया है ना, इनसे मेरा कोई लिंक ना कोई चक्कर, ये मुफ्त का मुझे बदनाम करने में तुले हुए हैं। तो इस चीज़ पे वो बड़ा मतलब कि बातें छेड़ता रहता था, इस चीज़ में बड़ा परेशान होता था वो।
शापर के बाद पुलिस ने किसको गिरफ्तार किया?
जी, शापर पहले तो शापर का भाई वगैरह अब्बू वगैरह को उठाया, उसके बाद शापर को गिरफ्तार किया। उसके बाद शापर का एक दोस्त है बिल्ला, जो उस कत्ल में मुलव्विस है, मतलब कि शामिल है।
बिल्ले का असली नाम क्या है?
बिल्ले का हसीब नाम है, तो बिल्ले के नाम से मशहूर है वो। उसने भी शाहनवाज को गोलियां लगी हैं, उसकी भी गोलियां शाहनवाज को लगी हैं, उसने भी मारी हैं शाहनवाज को गोलियां।
वो भी उस टाइम पे उस मुकाम पे मौजूद था जिस मुकाम पे शाहनवाज को मारा गया?
वो हर मतलब हर लड़ाई में, हर अटैक में वो शामिल था। जो जो प्लानिंग होती थी शापर की शाहनवाज को मारने के लिए या तशद्दुद करने के लिए, ये बिल्ला हर गेम में शामिल होता था। ये उसका बहुत ही करीबी दोस्त था। ऐवें समझो कि शाहनवाज को कत्ल के प्लानिंग में टोटली यही शामिल है।
शाहनवाज के कुछ रिश्तेदारों में से एक मेंबर हवालात में गया था और हवालात में उसने देखा कि शाहनवाज का कातिल शापर प्लानिंग कर रहा है, स्क्रिप्ट बना रहा है कि हमने मीडिया वालों को ये बताना है, इस तरह से हमारी बचत हो पाएगी। इस बारे में क्या कहेंगे?
जी जी, शाहनवाज का एक कोई रिश्तेदार गया था छोटे मोटे कोई लड़ाई के चक्कर में, कोई मसला हुआ था, तो वो हवालात में गया है, लेकिन शापर वालों को ये मालूम नहीं था कि ये शाहनवाज का करीबी है। साफ बात है, हवालात में जब कैदी बैठे होते हैं तो वो बातें करते रहते हैं, तो वहाँ पे वो बता रहा था कि भाई उसने बताया हमें कि वो प्लानिंग कर रहे होते थे कि भाई हम मीडिया को ये बोलेंगे और हमने ऐसे करना है। ये शा, शापर का भाई शापर एक दो और उसके दोस्त थे, ये सभी इकट्ठे बैठ के प्लानिंग करते थे। फिर जब मीडिया आती थी उसी प्लानिंग के मुताबिक बयान देते थे आगे।
शापर के भाई का क्या किरदार है इस मामले में?
शापर के भाई का इंटरव्यू सब भाई सुन रहे हैं, वो बोल रहा है कि मैं बहुत शरीफ हूँ, मैं अपने काम से काम रखता हूँ, मुझे कोई शापर से नहीं पता था कि ये कहाँ जाता है, कैसे जाता है। लेकिन मेरे पास कुछ ऐसी वीडियो वीडियोज़ मौजूद हैं जिसमें हर गैंगस्टर ग्रुप में ये शापर का भाई साथ होता था। तो मुझे जहाँ तक मुझे मालूम हुआ था, शापर को सपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा सपोर्टर इसका भाई था, जो इसको सपोर्ट करता था हर लड़ाई झगड़े में, हर लड़ाई वन व्हीलिंग में, हर बुरे काम में इसका बड़ा भाई सपोर्टर था। और वो बोलता है कि मैं शरीफ हूँ, मैं अपना मोबाइलों का काम करता हूँ। तो बहुत सी ऐसी वीडियोज़ हैं जिसमें आपको दिखाया जा सकता है यही बंदा मेन पॉइंट पे खड़ा हुआ है इनके साथ हर जगह। और शान शाहनवाज पे जो फायरिंग हुई है डीएचए में कत्ल होने से दो तीन घंटे पहले, उसमें भी शापर का भाई साथ था उनके।
जानी चैंप, आप भी मशहूर मारूफ हैं वन व्हीलिंग में, शाहनवाज भी मशहूर था। अगर आप लाहौर में रह रहे होते तो क्या आप भी शापर की तरह शाहनवाज से इख्तलाफात रखते, लड़ाई करते?
नहीं नहीं, बिल्कुल कभी ऐसे नहीं करते। ये तो शापर का नेगेटिव माइंड है कि वो एक बंदा उसके शहर का नाम मशहूर कर रहा है तो उसके साथ नहीं चल सकता, तो उसे नुकसान तो ना पहुंचाना। हाँ।
शापर में ऐसी कौन सी कमज़ोरी थी जो शाहनवाज में है थी, वो खासियत जिससे वो जेलस होता था शापर?
शापर में तो कोई ऐसा भी वो नहीं था कि जिसकी वजह से वो आगे निकल सके। शाहनवाज की माशाल्लाह इतनी फ़ैन फॉलोइंग थी, इतनी गेम थी, इतना नाम था। गेम के अलावा भी लोग उससे प्यार करते थे। एक होता है ना बंदा गेम के साथ ही प्यार करे, ऐसा कोई चक्कर नहीं था। लोग उससे दिलों दिल से प्यार करते थे। जब शाहनवाज का कत्ल हुआ है, पता नहीं कितने घर की माएँ रोई हैं, कितने घर की बहनें रोई हैं। ऐसे समझो वो कह रही थी कि ऐसे लग रहा है जैसे हमारे घर का बेटा हमसे दूर हो गया है। तो शापर इसी वजह से इससे मतलब कि जेलस होता था कि उसका इतना नाम क्यों है, इतनी कम उम्र में उतने इतना उसने इतना नाम बनाया है। इस वजह से वो हर बार हिट करता था कि इसको ख़त्म करके मैं अपना नाम खुद को आगे लेके आऊँ।
आप पुलिस की कार्रवाई से मुतमिन हैं? आपको लगता है कि आपको इंसाफ मिल पाएगा शाहनवाज के कातलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा?
जी बिल्कुल, फ़िलहाल तो अभी तक तो मुतमईन है, क्योंकि पुलिस जो कार्रवाई कर रही है, पुलिस का जो इंटरव्यू हो रहा है उससे हम मुतमईन हैं। बाकी हम तो फुल मुतमईन उस दिन हो गए जब शापर को जाके फांसी के फंदे पे चढ़ाएंगे, फिर हम मुतमईन होंगे कि हमें इंसाफ मिला है। वैसे उसको दस साल जेल करा दें, बीस साल करा दें, फिर वो बाहर आ जाए, हम कभी इस बात पे राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि वो हमारे सामने घूमेगा, शाहनवाज वालों के घर के घर वालों के सामने घूमेगा, तो ये हमारे लिए बहुत ही मैं समझो कि नाइंसाफ़ी वाली बात है।
Pakistan में वन व्हीलिंग को गैर कानूनी समझा जाता है। आप अगर स्टार बनना चाहते हैं तो आपने कभी अपील की अदारों से कि हमें वन व्हीलिंग के लिए कोई प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए?
जी ये हमारा भाई शाहनवाज ने बहुत अपील की है, बहुत अपील की है, हमने भी की है, लेकिन शाहनवाज ने बहुत दफ़ा अपील की है कि वन व्हीलिंग कभी ख़त्म नहीं हो सकती। हालांकि वन व्हीलिंग पे पहले दफ़ा लगता था, तो अब वन व्हीलिंग पे सेवन एटी लगा रहे हैं, तो बहुत से दफ़ा लगाते हैं, वन व्हीलर को पकड़ते हैं, गाड़ी बंद कर देते हैं, लड़कों पे पर्चे ये वो करते हैं, लेकिन वन व्हीलिंग कभी ख़त्म नहीं हो रही।
ये वन व्हीलिंग हर शख्स कर सकते हैं या मखसूस होता है कोई जिसमें टैलेंट होता है, कुदरती होता है ये सब कुछ?
तो ये वन व्हीलिंग का स्टेप होते हैं, हर बंदा करने को हर बंदा कर लेता है, लेकिन जो शाहनवाज करता है या वैसे मेन पॉइंट है इसके हर बंदा नहीं कर सकता। मेन स्टेप है ना, ये हर बंदा नहीं कर सकता। Pakistan में कुछ ऐसे बंदे हैं जो मुकम्मल वन व्हीलिंग करते हैं, बाकी ऐसे ही बस हल्की फुल्की जो लड़के घूम रहे हैं वही कर रहे हैं, लेकिन वन व्हीलिंग कर रहे हैं, गिर रहे हैं, चोटें लग रही हैं, टांगें टूट रही हैं, वन व्हीलिंग ख़त्म नहीं कर रहे। इस बात से हुकूमत को सोचना चाहिए कि जब ये बंदे बाहर नहीं आते, इतना नुकसान हो रहा है, तो इस बात पर उनको सोचना चाहिए कि इनके लिए कुछ अलग कोई पॉइंट, कोई प्लेटफार्म बनवाया जाए जिन पे ये अपना शौक़ पूरा करें और Pakistan का नाम आगे लेके आएँ। क्योंकि बाहरले आउट ऑफ कंट्री में बहुत से ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे वन व्हीलिंग को आ, मतलब कि सपोर्ट करते हैं वन व्हीलों वन व्हीलरों को, उनको आगे लेके जाते हैं, उनके बहुत ही बड़े बड़े होते हैं आ, मतलब कि मुकाबले होते हैं, वहाँ पे उनको इनामात मिलते हैं। तो इसमें मुल्क की, अपने मुल्क की मैं समझो कि बहुत ही बेहतरी है इस चीज़ को। ये कोई आम सी चीज़ नहीं है, आप खुद समझदार हो इसमें।
शाहनवाज का एक बहुत बड़ा ग्रुप था जिसको 46 के नाम से भी जाना जाता है, उस ग्रुप को लेकर आप चलेंगे या कोई और?
अब तो मैं ही चलाऊंगा इंशाल्लाह, कोशिश करूंगा। मेरी कोशिश ये है कि पहली बात ये कि जब से शाहनवाज गया है व्हीलिंग से तो दिल चल गया है, लेकिन जब ये बात सोचते हैं कि शाहनवाज का नाम हमने कायम रखना है तो फिर हमें आता है जोश इंशाल्लाह। फोर्टी सिक्स पहले कम था, जब से शाहनवाज गया है, शाहनवाज के प्यार में लोगों ने इतना वो किया है कि जिनका दस दस साल पुराना ग्रुप था उन्होंने अपने ग्रुप छोड़ के फोर्टी सिक्स ज्वाइन कर लिए, सिर्फ शाहनवाज की खातिर कि हम शाहनवाज का नाम आखिर तक ऐसे ही कायम रखें। जो लोग उसका नाम ख़त्म करना चाहते थे उनको हम दिखाएं कि शाहनवाज का नाम हमने ऐसे ही चलाना है जैसे पहले था।
क्या पुलिस ने आपसे भी इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश की है?
नहीं नहीं, पुलिस ने, मैं करीबी तो नहीं था शाहनवाज के, इधर तो नहीं रहता, मैं रहता हूँ रहीम यार khan में, तो ना ही मैं मतलब कि शाहनवाज की डेथ वाले मौके पे इधर ही आ, था, मौजूद था। अगर मैं मौजूद होता तो साफ बात है मुझे भी इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाते या मतलब कि तलब करते। मैं उधर ही था अपने सिटी में, तो इस वजह से फिर मेरे से कोई मतलब वो नहीं किया उन्होंने।
बहुत शुक्रिया जानी चैम्प आपका। बिल्कुल जी, आपने एक्सक्लूसिव इंटरव्यू सुना जानी चैम्प का। जानी चैम्प शाहनवाज के बहुत अच्छे दोस्त थे और रहेंगे भी।
चाहे शाहनवाज़ इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन पहचान इनकी यही रहेगी कि ये शाहनवाज़ के बहुत अच्छे दोस्त थे। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह निगहबान।